आप सभी ये बात तो जानते ही होंगे कि 15 अगस्थ सन 1947 को भारत अंग्रेजी हुकूमत से स्वतंत्र हुआ उस समय देश विभिन रियासतों में बटा हुआ था वर्ष 1947 में अंग्रेज यहां से जातो रहे थे लेकिन वे एक ऐसे भारत की नीव बना कर जा रहे थे जो सतत गहकल है और रग्त पात में उलजा रहे अंग्रेजों ने भारती रियासतों को जाते समय ये स्वतंत्रता दी थी कि वे चाहें तो स्वतंत्र रहें या भारत या पाकिस्तान में किसी एक जगहा पर जाकर वो मिल जाएं जून 1947 में हैदरावाद के सासक निजाम ने स्वयम को स्वतंत्र रखने का पत्र भेजा और स्वतंत्र रहने की तैयारी भी आरंब कर दी निजाम को इस काम में अंग्रेजों का मौन और मुहम्मद अली जिन्हा का खुला समर्थन मिला लेकिन हैदरावाद की जन्ता निजाम सासन से मुक्ति चाहती थी वह भालतिय गर्दंत्र का हिस्सा बनना चाहती थी इसका एक कारण हैदरावाद की सासकों का समाज पर दमन और अत्यचार था हैदरावाद रियासत में बहुमत तो हिंदू परंपरा को मानने वालों का था लेकिन वहां कानून इस्लामिक सरिया के अनुसाल चलता था बहुशंकक हिंदू समाज को वहां दवाने का काम लगतार चलता रहा हैदरबाद में धार्मिक सत्ता के अधिकार का दुरुपयोग, बहुसंक्यक समाज का सोचन और उत्पीरन का क्रम लगतार बना रहा इसलिए हैदरबाद का बहुसंक्यक निजाम से मुक्ति चाहता था रियसत का आधिकारिक धर्मी इसलामिक प्राबधानों के अनुशार नहीं था अपितु आधिकार सांस्किय पदों पर भलती भी मुस्लिम समाज के लोगों की की जाती थी सीज पदों पर तो एक भी गैल मुस्लिम नहीं था निजाम के मन में मराटा सासकों के प्रती इटिनी कटूलता थी कि इस बात का अनुमान हम यहां से लगा सकते हैं कि जब मराठों ने भूपाल विजय का अभियान चलाया तो भूपाल नवाब को मदद के लिए निजाम की फौज भूपाल आई हाला कि यह बात अलग है कि भूपाल में संयुक्त फौज से लड़ने के बाबजूद भी मराठों से उन्हें पराजय का मूँ देखना पड़ा 15 अगस्त सन 1947 को निजाम ने स्वयम को स्वतंत्र होने की गोशना कल दी और इस घोशना के बाद ही हैदरवाद रियासत में हिंसा की घटनाएं प्रारंब हो गई रजाकारों और रियासत की सेना मिला कर इसकी संख्या लगबग दो लाग थी उनके पास हत्यार भी खूपते ही इन हत्यारों के दम पर उन्होंने अनेक इस्थानों पर लूटपात हत्या बलतकार धर्मान तरण का सिलसला प्रारंब कर दिया और सैक्णों हजारों परिवार सुरक्षित इस्थानों की और भागे 1948 के आरंब में ये सूचना मिली की हैदरबाद में पाकिस्तान से ससस्त्र सैनेक आ रही है उन्हें बहाँ पर वसाया जा रहा है और रियासत हत्यारियों की खरीद के लिए और अस्थानों से 30 लाग पाउंड के हत्यार खरीदने के ओर्डर भी दे चुका है यह चानकारी जब ततकालीन ग्रहमंत्री सरदार बल्लब भाई पटेल को लगी तो उन्होंने यहां मोल्चा संभाला सरदार पटेल ने पहले तो निजाम को मनाने की कोशिश की कि वो भारत में बिलै हो जाए लेकिन जब सब कुछ सकारात्मक नहीं देखा सकारात्मक संदेज निजाम की तरफ से नहीं आया तो 9 सितंबर 1948 को उन्होंने चेताबनी पत्र जारी किया लेकिन उसके बावजूद निजाम नहीं माना और इसके बाद प्रारंब हुआ ओप्रेशन पोलो 11 सितंबर को हैदरावाद में सेन अभियान का निर्ने लिया गया था जिसका उद्धिश्टा भारत में हैदरावाद को ब्लै करना क्योंकि वहां की बहु संक्यक आबादी का मन था कि वह भारत में आकर बिले करे 11 सतंबर को शैन अभियान प्रारंब हुआ और इस अभियान को नाम दिया गया ऑपरेशन पोलो 12 सतंबर को सैना को कूछ करने का आदेश मिला 13 सतंबर को सैना ने हैदरावाद में ओपरेशन आरंब किया 17 की साम निजाम ने समर्पन प्रस्ताब दिया और 18 सितंबर को विलीनी करन दस्तावेज पर हस्ताग चलुए अभियान में सैना के कुल 329 जवानों के प्राणों का बलिदान होने की जानकारी मिलती है तो वहीं दूसरी तरब निजाम की सैना के 807 सैनेकों को हमारे भीरों ने मौत के घाट उतार दिया हैदरावादी आसद बर्तमान में भारत का हिस्सा है इसके लिए एक लंबा संगर्ष चला लंबे समय तक हिंदू आवादी ने अपनी आवाज उठाई जिसके बाद ये नेने लिया गया कि हैदरावाद कहीं भारत से फिसल ना जाए इसलिए उसे अब भारतिय गरतंत्र का हिस्सा बनाने के लिए हम सेन अभियान चलाएंगे हैदरावाद रियासत के छेत्रपल लगबग 82,000 बर्ग मील का था जो इंगलेंड जैसे देश से भी अधिक था तब इस रियासत की आवादी लगबग एक दिसानलव 6 करोड थी इन में अधिक तर 85 परतिसत हिंदू आबादी थी और 11 परतिसत मुस्लिम बाद 4 परतिसत अन्यते यह देश की दूसरी सबसे वड़ी रियासत थी उस समय रियासत के निजान चाहते थे कि वह स्वतंत्र रहें और हिंदूओं पर कूब अचार हो इ अबियान हमारे भारतियसेनिकों द्वारा चलाए गए अगर भारत में हैदरावाद बिलै नहीं होता तो इतना बड़ा भूबाग भारत का हिस्सा नहीं होता वहां के हिंदूओं पर अत्याचार होते रहते तो समय तत्कालीन ग्रहमंत्री का यह निर्ण है कि भारत में है काफी सराइन यह था और उप्रेशन पोलो ने इस बाग को सफलता की तरफ ले जाकर हमारे भारती सेरेशनगों के सार्रीपा परिचाह दिया आज हमने इस बात कियो कि आज 10 सितंबर है आज वही दिन है भारत में हैद्रावाद का बलए हुगा आपको कि कहानी कैसी लगी आपको ग्रेह मंत्री के शामर्थ और हमारी सेना के शौर का परीचाय कैसा लगा अगर आपको लगा हो कि ये वीडियो आपको थोड़ी बहुत जानकारी दे कर जा रही है तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि उन्हें भी ये बात मालूम पड़े कि भारत को एक जु कुग दान दिया